Hello everyone, welcome to Education Rise. आज के इस क्लास में हम class 10th की सामाजिक विज्ञान का मॉडल पेपर देखेंगे बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए। जैसा कि आप सबको पता है कि बोर्ड ने जो पैटर्न था मॉडल पेपर्स का वो जारी कर दिया है और उसी के आधार पर हमने ये मॉडल पेपर्स आपके लिए तैयार किए हैं। इस श्रृंखला में आपको लगातार मॉडल पेपर्स मिलते रहेंगे। तो आइए शुरू करते हैं मॉडल पेपर्स और इसकी PDF आपको हमारे ऐप में मिलेगी। आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। तो मॉडल पेपर्स परीक्षा 2023 के लिए और सामाजिक विज्ञान का पेपर है, हम आरबीएसई बोर्ड के पेपर्स जो है वो देख रहे हैं। तो पहला प्रश्न है यहाँ पे जो बोर्ड के पैटर्न के अकॉर्डिंग जैसे ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस, अति लघुत्तरात्मक, लघुत्तरात्मक, रिक्त स्थान वाले प्रश्न, सारे प्रश्न हम देखने वाले हैं। पहला प्रश्न है कि किस घटना से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। चार यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं कि जब गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा, आपको पता होगा 1930 में। दूसरा ख है कि जब गांधी अंबेडकर समझौता हुआ, और फिर नेक्स्ट ग ऑप्शन है कि जब गांधी जी ने इरविन को पत्र लिखा, और ऑप्शन घ है ये सभी। तो क्या कारण था, किस वजह से सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ था? तो दोस्तों सही जवाब रहेगा इसका ऑप्शन क कि जब गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा और नमक कानून तोड़ने के साथ ही सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत मानी जाती है। दूसरा प्रश्न है पूना पैक्ट किन दो नेताओं के मध्य हुआ था? ऑप्शन एक है गांधी जी और नेहरू जी के मध्य, ऑप्शन दूसरा है नेहरू जी और सुभाष चंद्र बोस के मध्य, ऑप्शन तीन है गांधी जी और डॉक्टर अंबेडकर के मध्य, एंड ऑप्शन ग है गांधी जी और सरदार पटेल के मध्य। तो आप सबको पता होगा दोस्तों 1916 में पूना पैक्ट जो है वो गांधी जी और अंबेडकर के बीच में हुआ था। तीसरा प्रश्न है निम्नलिखित में से किसने वंदे मातरम लिखा? आप ऑप्शन एक है रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन ख है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, ऑप्शन ग है अवनींद्र नाथ टैगोर और ऑप्शन ग है द्वारका नाथ टैगोर। तो यहाँ पर जो वंदे मातरम है जिसे हमारा राष्ट्रगीत हम कहते हैं, भारत का राष्ट्रगीत, तो ये बंकिम चंद्र चटर्जी या फिर बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने लिखा था। हमारा जो राष्ट्रगान है जिसे जनगण मन हम कहते हैं वो रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था। और तीसरा जो ऑप्शन है अवनींद्र नाथ टैगोर, इन्होंने भारत माता की तस्वीर जो है वो बनाई थी। अगला प्रश्न है चौथा। चौथा प्रश्न है कि निम्न में से किसने आंदोलन से प्रेरित होकर भारत माता की विख्यात छवि को चित्रित किया था? ऑप्शन एक है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने, ऑप्शन ख है अवनींद्र नाथ टैगोर ने, ऑप्शन ग है कृपाल सिंह शेखावत ने और ऑप्शन ग है राजा रवि वर्मा ने। तो दोस्तों सही जवाब रहेगा इसका ऑप्शन ख, अवनींद्र नाथ टैगोर ने भारत माता की विख्यात छवि को चित्रित किया था। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने अभी हमने देखा हमारा जो राष्ट्रगीत है वंदे वंदे मातरम ये लिखा था इन्होंने। कृपाल सिंह शेखावत ब्लू पॉटरी के लिए जाने जाते हैं और राजा रवि वर्मा चित्रकारी के लिए जाने जाते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है प्रश्न है पांचवा। अब देखिए यहाँ पे हमने कुछ जो प्रश्न ऑब्जेक्टिव लिए हैं उसके बाद कुछ अति लघुत्तरात्मक प्रश्न ले लेते हैं। तो पांचवा प्रश्न है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ था? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है दोस्तों 13 अप्रैल को बैसाखी के दिन 1919 में अमृतसर में हुआ था। अमृतसर में जब वहाँ पर एक काफ़ी लोग वहाँ पर इकट्ठे हुए थे तो जनरल ओ डायर ने उन निहत्थे लोगों पर जो कि एक सभा कर रहे थे उन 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 लोगों पर जो है वो गोलीबारी करवा दी थी और उसमें कई सैकड़ों लोग मारे गए थे। अगला प्रश्न है छठा, उदारवाद का अर्थ बताइए। उदारवाद लैटिन भाषा के शब्द लीबर पर आधारित है जिसका अर्थ है स्वतंत्रता या आज़ादी। तो उदारवाद का अर्थ है स्वतंत्रता या आज़ादी। नेक्स्ट प्रश्न है सातवां, हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक का नाम लिखिए। तो इसका आपको लिखना है कि जो किताब थी हिंद स्वराज, ये पुस्तक जो है महात्मा गांधी ने लिखी थी। इनके इस पुस्तक के लेखक हैं महात्मा गांधी। दोस्तों आपको आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि रोजाना शाम को साढ़े आठ बजे होती है हमारी लाइव क्लास, जहां पर हम विभिन्न सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं और ये जो जो वीडियोज़ हम जो भी जारी करते हैं उसकी PDF के लिए आप हमारा ऐप डाउनलोड करिए और हमारा टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे दोनों के, आप ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर एग्जाम से रिलेटेड महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन और वहां पर आपको PDF मिलती रहेगी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है आपका आठवां कि 1834 ईस्वी में किसकी पहल पर एक शुल्क संघ जालवे राइन स्थापित किया गया था? तो 1834 में प्रसा की पहल पर एक शुल्क संघ जालवे राइन स्थापित किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है नौवां, पिकेटिंग क्या है? तो पिकेटिंग का अर्थ होता है कि प्रदर्शन या विरोध का एक ऐसा स्वरूप जिसमें लोग किसी दुकान, कारखाना अथवा कार्यालय के भीतर जाने का रास्ता रोक देते हैं, उसे पिकेटिंग कहते हैं। अगला प्रश्न है दसवां, किन यूरोपीय शक्तियों ने 1815 ईस्वी में नेपोलियन को हराया था? तो 1815 में नेपोलियन को जो हराया था उसमें ब्रिटेन, रूस, प्रसा और ऑस्ट्रिया ने मिलकर के 1815 में वाटरलू का जो युद्ध हुआ था उस वाटरलू के युद्ध में नेपोलियन को हरा दिया था। और नेक्स्ट प्रश्न है ग्यारहवां, रूढ़िवाद क्या है? रूढ़िवाद एक ऐसा राजनीतिक दर्शन है जो परंपरा द्वारा स्थापित संस्थाओं और रीति रिवाजों पर बल देता है तथा त्वरित परिवर्तन के स्थान पर क्रमिक और धीमे परिवर्तन में विश्वास करता है। मतलब रूढ़िवादी परंपराएं ऐसी परंपराएं हैं जो पुराने रीति रिवाजों पर ही ज़्यादा जोर देती हैं और किसी भी नए परिवर्तन को जल्दी से स्वीकार नहीं करती हैं, बल्कि क्रमशः धीरे धीरे जो है वो उन्हें स्वीकार करने पर बल दिया जाता है। अगला प्रश्न है बारहवां, जूसेपे मैचिनी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो आप लिखेंगे कि जूसेपे मैचिनी का जन्म 1807 ईस्वी में जेनवा में हुआ था। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बोर्ड एग्जाम्स 2023 के एग्जाम तक हम यहाँ पर आपको करवाएंगे तैयारी। और अगर आप बाकी सब्जेक्ट्स की भी तैयारी करना चाहते हैं जैसे आपका हिंदी, इंग्लिश, आपका सामाजिक विज्ञान, गणित, तो आप हमारे साथ बने रहिए। यहाँ पर आपको मिलेंगे मॉडल पेपर्स और इसी के साथ आपके जो चैप्टर्स हैं वो कवर करवाए जाएंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको यहाँ पर जरूर मिलते रहेंगे। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।